नगर निगम में इस बार Dilli Kiski होने वाली है?
देखिए, लोग कांग्रेस वाली दिल्ली खोज रहे हैं। कांग्रेस वाली दिल्ली कैसी थी? कांग्रेस वाली दिल्ली, शीला दीक्षित वाली दिल्ली, जिसकी हवाएं जहरीली नहीं थी, जिसका पानी पीने वाला दूषित नहीं था, जहां पर कूड़े और गंदगी का की जगह नहीं थी। वो कांग्रेस वाली दिल्ली जिसमें भागीदारी थी, आरडब्ल्यू मार्केट एसोसिएशन भागीदारी थी, पार्क और पार्किंगों की व्यवस्था उनके हाथ में थी, कर्ज में डूबी नहीं हुई थी वो दिल्ली, है ना। सो वो कांग्रेस वाली दिल्ली।
आपको लगता है कि क्या अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली को फॉर ग्रांटेड ले लिया?
नहीं, बिल्कुल, उन्होंने अब सत्ता की एक लालच में, वो अब एक के बाद एक सत्ता चाहिए उन्हें, वो लालच खत्म नहीं हो रहा। और जो असूल थे रामलीला मैदान में, विधायक रही पाँच साल, बहुत करीबी से अरविंद केजरीवाल जी के साथ, पार्टी के साथ काम किया। आज जोरदार तमाचा मारा है अरविंद केजरीवाल ने आंदोलन के उन क्रांतिकारियों के, के ऊपर, मुंह पे, जो रामलीला मैदान में भ्रष्टाचार के खिलाफ गए थे।
तो कहते हैं कि पार्टी जो है कट्टर ईमानदार है, वो तो सत्येंद्र जैन को कहते हैं कि हमने फाइल देखी हुई है, आ, कोई भी उसके अंदर कुछ भी गड़बड़ी नहीं है, सब कुछ साफ है, वो पाक साफ है, वो तो सम्मान दिलाने की बात करते हैं सत्येंद्र जैन को।
देखिए, मैं ये कह रही हूँ, शहीद आजम भगत सिंह का इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है कि आप एक हवाला के आरोपी जिनकी बेल कोर्ट रद्द कर रहा है, जो लगातार आपको इस तस्वीरें की बलात्कारी से मालिश तक करवा रहे हैं आप, ये सब तस्वीरें आने के बाद आप कहेंगे वो भगत सिंह है, भारत रत्न मिलना चाहिए और झूठ बोल रहे हैं। सो मुझे लगता है अरविंद केजरीवाल की राजनीति मात्र दस सालों में पूरी तरह बेनकाब हो चुकी है। अब वो सिर्फ सत्ता के दम पर, धन और बल, टैक्स पेयर के पैसों पे, करोड़ों रुपए के विज्ञापनों से चौराहे पटे पड़े हैं, उसके दम पर बस वो अब पूरा हिंदुस्तान की राजनीति की खाक छान कर अपना जो है एक पकड़ बनाए रखना चाहते हैं सत्ता के ऊपर। वरना इंडिया नंबर वन बनाना है, पूछे दिल्ली नंबर वन बन गई, दिल्ली पूछ रही है यहाँ। हर बार प्रधानमंत्री जी के चेहरे के पीछे हम अपने भ्रष्ट नेताओं के चेहरे छुपा कर दोबारा जीत हासिल करेंगे। तो कांग्रेस ने ठाना है कि हम प्रधानमंत्री जी आपके चेहरे के पीछे आपके नगर निगम के तीस से अधिक मेयर और इन नेताओं को छुपने नहीं देंगे, इनको सामने लाएंगे, सवाल करेंगे, जवाबदेही जनता के बीच में इनको तय करनी होगी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं दिल्ली तक, मैं हूं आपके साथ अनुराधा तंवर। एमसीडी चुनावों की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है, जनता अपना मूड बना चुकी है और नेता जो हैं वो शायद जनता के मूड को भाप रहे हैं। लेकिन इस बीच आपको ये बता दें कि क्या मुद्दे जो तय किए गए उन मुद्दों का असर चुनावों में दिखेगा और नेताओं के बीच क्या कुछ इस वक्त चल रहा है, किस तरह से डिस्कशन चल रहा है और चुनावों को लेकर अब जब समय बहुत ज़्यादा बचा नहीं है तो आखिरी समय की क्या तैयारियां हैं, इन पर बात करेंगे। आज हमारे साथ कांग्रेस की नेता alka lamba है। बहुत बहुत स्वागत है अलका जी आपका।
धन्यवाद अनुराधा जी आपका और दिल्ली तक का।
जी, सबसे पहला सवाल तो यही है कि नगर निगम में इस बार Dilli Kiski होने वाली है?
देखिए, लोग कांग्रेस वाली दिल्ली खोज रहे हैं। कांग्रेस वाली दिल्ली कैसी थी? कांग्रेस वाली दिल्ली, शीला दीक्षित वाली दिल्ली, जिसकी हवाएं जहरीली नहीं थी, जिसका पानी पीने वाला दूषित नहीं था, जहां पर कूड़े और गंदगी का की जगह नहीं थी। वो कांग्रेस वाली दिल्ली जिसमें भागीदारी थी, आरडब्ल्यू मार्केट एसोसिएशन भागीदारी थी, पार्क और पार्किंगों की व्यवस्था उनके हाथ में थी, कर्ज में डूबी नहीं हुई थी वो दिल्ली, है ना। सो वो कांग्रेस वाली दिल्ली लोग ढूंढ रहे हैं, आबाद दिल्ली जो बर्बाद हो चुकी है।
तो आप कह रही हैं और हम पीछे देख भी रहे थे कि कांग्रेस दफ्तर में भी जिस तरह से कैंपेनिंग को लेकर तैयारियां भी हो रही हैं, दिल जीता है दिल्ली जीतेंगे। कैसे?
बिल्कुल, देखिए उपचुनाव में हम लोगों ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया और एक सीट हम लोग जो है आम आदमी पार्टी तक की उसमें जमानत जब्त हुई और हम लोग वो जीतने में कामयाब हुए। तो हम वही कह रहे हैं, दिल जीता है, अब दिल्ली जीतनी है। सब कोई चुनाव जीतना चाहता है, लेकिन दिल्ली का दिल में क्या चल रहा है, है ना। हवाई जहरीली, पानी दूषित, अपराध में पैंतीस टुकड़ों में बेटी की लाश मिलती है, ये राजधानी दिल्ली है, है ना। सो एक आदर्श होना चाहिए था दूसरे राज्यों के लिए, देश के लिए, पर वो राजधानी आज विश्व की सबसे जहरीली, प्रदूषित, गंदगी के ढेरों के पहाड़ों की राजधानी के तौर पर जानी जा रही है, अपराध की राजधानी देखी जा रही है। आप देख रहे हैं केंद्र में भाजपा, नगर निगम में भाजपा, सातों सांसद इनके, और दिल्ली में केजरीवाल की सरकार, पूर्ण बहुमत की एक नहीं दो बार सरकार। वो इंडिया नंबर वन बनाने की बात कर रहे हैं, पर मेरी जैसी दिल्ली पूछ रही है, क्या दिल्ली नंबर वन बन गई है क्या? नहीं, दिल्ली
आपको आपको लगता है कि क्या अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली को फॉर ग्रांटेड ले लिया है?
नहीं, बिल्कुल, उन्होंने अब सत्ता की एक लालच में, वो अब एक के बाद एक सत्ता चाहिए उन्हें, वो लालच खत्म नहीं हो रहा। और जो असूल थे रामलीला मैदान में, विधायक रही पाँच साल, बहुत करीबी से अरविंद केजरीवाल जी के साथ, पार्टी के साथ काम किया। आज जोरदार तमाचा मारा है अरविंद केजरीवाल ने आंदोलन के उन क्रांतिकारियों के, के ऊपर मुंह पे जो रामलीला मैदान में भ्रष्टाचार के खिलाफ गए थे, राजनीति बदलने गए थे, परिवारवाद के खिलाफ गए थे, राजनीति में सत्ता और पैसे के धन बल के इस्तेमाल के खिलाफ गए थे। और आज क्या पता लगता है भ्रष्टाचार में इन्हीं की पार्षद गीता रावत बीस हजार रुपए की रेहड़ी पर रिश्वत लेते हुए सीबीआई द्वारा पकड़ी गई, जेल भेजी गई। एंटी करप्शन ब्रांच ने इनके दो विधायक और उनके रिश्तेदारों को टिकट खरीदते फरोख्ते पकड़ा है। इन्हीं के विधायक मटियाला से गुलाब सिंह यादव अपने क्रांतिकारियों द्वारा कार्यालय में पीट दिए गए, आप लोग आरोप लगा कि पैसे में टिकट बेची है। इन्हीं के मनीष सिसोदिया शराब घोटा नीति घोटाले में सीबीआई की जांच के डर से उल्टे पांव अपनी नीति वापस लेकर भाग लिए। सत्येंद्र जैन इस समय इनके जो जेल मंत्री हैं वो तिहाड़ जेल में सुविधाओं का लाभ ले रहे हैं, मालिश करवा रहे हैं। और बताया गया सिसोदिया जी माफी मांगनी चाहिए आपको, धोखा दिया, झूठ बोला आपने कि वो बीमार हैं गंभीर रूप से, उनकी तो मालिश नहीं हो रही, वो तो फिजियोथेरेपिस्ट, आज पता लगता है वो कोई फिजियोथेरेपिस्ट नहीं, उसी तिहाड़ जेल में बंद नाबालिग बच्चियों के एक बलात्कार का आरोपी जिसका नाम रिंकू, वो मालिश कर रहा है।
सारी सुख सुविधाएं ले रहे हैं। पूरी तिहाड़ जेल की मैं कहूँगी, इसमें भाजपा का भी हाथ है। क्यों? क्योंकि दिल्ली की जो पुलिस है, कानून व्यवस्था जो है, वो भाजपा के हाथ में है और तिहाड़ जेल की लगातार सुरक्षा के साथ, नियमों के साथ खिलवाड़ हो रहा है। इसलिए सिद्धू मूसेवाला की हत्या उसी तिहाड़ जेल में प्लान हो जाती है। मैंने सत्येंद्र जैन जेल मंत्री आज भी बने हुए हैं। ये सब सच्चाइयां सामने आने के बाद भी अरविंद केजरीवाल जी की नैतिकता कहाँ गई, सिद्धांत कहाँ गए? अभी भी गुजरात में खड़े हैं।
वो तो वो तो कहते हैं कि पार्टी जो है कट्टर ईमानदार है। वो तो सत्येंद्र जैन को कहते हैं कि हमने फाइल देखी हुई है, आ, कोई भी उसके अंदर कुछ भी गड़बड़ी नहीं है, सब कुछ साफ है, वो पाक साफ है। वो तो सम्मान दिलाने की बात करते हैं सत्येंद्र जैन को।
देखिए, मैं ये कह रही हूँ, शहीद आजम भगत सिंह का इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है कि आप एक हवाला के आरोपी जिनकी बेल कोर्ट रद्द कर रहा है, जो लगातार आपको इस तस्वीरें की बलात्कारी से मालिश तक करवा रहे हैं आप, ये सब तस्वीरें आने के बाद आप कहेंगे वो भगत सिंह है, भारत रत्न मिलना चाहिए और झूठ बोल रहे हैं। सो मुझे लगता है अरविंद केजरीवाल की राजनीति मात्र दस सालों में पूरी तरह बेनकाब हो चुकी है। अब वो सिर्फ सत्ता के दम पर, धन और बल, टैक्स पेयर के पैसों पे, करोड़ों रुपए के विज्ञापनों से चौराहे पटे पड़े हैं, उसके दम पर बस वो अब पूरा हिंदुस्तान की राजनीति की खाक छान कर अपना जो है एक पकड़ बनाए रखना चाहते हैं सत्ता के ऊपर। वरना इंडिया नंबर वन बनाना है, पूछे दिल्ली नंबर वन बन गई, दिल्ली पूछ रही है यहाँ पर, है ना। भ्रष्टाचार में पूरी तरह से दोनों की एक नूरा कुश्ती चल रही है, भाजपा आम आदमी के बीच में, और कांग्रेस वाली दिल्ली, शीला दीक्षित वाली दिल्ली को लोग आज याद कर रहे हैं।
आपको नहीं लगता अलका जी कि जो शीला दीक्षित वाली दिल्ली की बात आप कर रही हैं, जो शीला दीक्षित के समय पर जो कामकाज हुआ, जो दिल्ली के अंदर डेवलपमेंट का काम हुआ, उन तमाम चीज़ों को आज की कांग्रेस भुना नहीं पाई?
देखिए, शीला दीक्षित जी ने क्या किया है वो आज साक्षात सबके सामने। शीला दीक्षित वाली दिल्ली, कांग्रेस वाली दिल्ली, फ्लाईओवर वाली दिल्ली, जाल बिछा दिया था, मेट्रो वाली दिल्ली, हरी भरी दिल्ली, है ना, ये सब भागीदारी वाली दिल्ली, लाडली जैसी योजनाओं में बेटियों को हमने ताकत देने का काम किया। इन सब चीज़ों को हम एक दशक हो गया है, हम सत्ता से बाहर हैं। 2013 का चुनाव था जब शीला दीक्षित जी कांग्रेस चुनाव हारी और उसके बाद ना हम देश में है, ना दिल्ली में है, ना नगर निगम में, पर एक विपक्ष की भूमिका कांग्रेस एक संगठन के तौर पर मजबूती से निभा रही है। मैं मानती हूँ हमारे सामने एक मजबूत संगठन खड़ा करना, मीडिया वाला मैं बता रही हूँ, हमें वो साथ नहीं मिल पा रहा है। हमारी बात को पहुंचाने के लिए हमें अपने संसाधनों का, सीमित संसाधनों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है, क्योंकि भाजपा और आम आदमी के पास सत्ता है, धन है, बल है, टैक्स पेयर का पैसा जो करोड़ों रुपए विज्ञापनों पर देकर वो छाए हुए हैं। हमें सीमित संसाधनों में एक विपक्ष की भूमिका को हम दिल्ली में निभा रहे हैं और बिल्कुल सवालों से बचकर नहीं जाने देंगे, ना केजरीवाल को, ना पंद्रह साल के भाजपा के नगर निगम के भ्रष्ट कुशासन कर्ज में डूबे, ग्यारह हजार करोड़ का कर्ज में छोड़कर जा रही है नगर निगम को भाजपा, ग्यारह हजार करोड़ के एक लाख साठ हजार कर्मचारी हैं, उनको वेतन नहीं मिल रहा समय पर।
साठ हज़ार पेंशनर हैं, उनको पेंशन नहीं मिल रही है। तीस मेयर दिए भाजपा ने, तीन नगर निगम, हर साल नगर निगम में मेयर बदला तो तीस से ऊपर मेयर हैं। तस्वीर किसकी इस्तेमाल कर रहे हैं? प्रधानमंत्री जी की। अगर भाजपा सोचती है कि हर बार प्रधानमंत्री जी के चेहरे के पीछे हम अपने भ्रष्ट नेताओं के चेहरे छुपाकर दोबारा जीत हासिल करेंगे, तो कांग्रेस ने ठाना है कि हम प्रधानमंत्री जी आपके चेहरे के पीछे आपके नगर निगम के तीस से अधिक मेयर और इन नेताओं को छुपने नहीं देंगे, इनको सामने लाएँगे, सवाल करेंगे, जवाबदेही जनता के बीच में इनको तय करनी होगी।
अच्छा, फंड्स को लेके भारतीय जनता पार्टी ये कहती है कि दिल्ली सरकार पैसा नहीं देती है, दिल्ली सरकार कहती है कि हम पैसे देते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार है नगर निगम में और भ्रष्टाचार की वजह से जो अधिकारी हैं, जो पार्षद हैं और जो बीजेपी है एमसीडी में, वो पैसा खा जाती है। ऐसे में ना जो कर्मचारी हैं उनकी सैलरीज टाइम पर जा रही है, जो पेंशनर्स हैं ना उनकी पेंशन जा रही है। ऐसे में आपको, आप क्योंकि बीजेपी को तो देखती आई हैं लगातार विपक्ष के तौर पर, लेकिन आप कांग्रेस पार्टी में रही, आपने आम आदमी पार्टी का भी दामन थामा थोड़े दिनों के लिए, फिर वापस आप कांग्रेस में हैं। कौन कहाँ झूठ बोल रहा है, आपको क्या लग रहा है?
देखिए, दोनों एक दूसरे पे जो भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे हैं वो कतई भी झूठे नहीं हैं, लेकिन ये एक समझौता कर लिया है कि आप मेरे भ्रष्टाचार पे बोल लीजिए पर कार्रवाई मत करिएगा। मैं आपके भ्रष्टाचार पे, नगर निगम के पंद्रह साल के भ्रष्टाचार पे बोलूंगा, सबूत दिखाऊंगा, पर वो कहीं जाकर जमा करा के कार्रवाई नहीं होने दूंगा। तो दोनों की एक नूरा कुश्ती चल रही है, दोनों भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, दोनों बस मुद्दे तक रखेंगे, लेकिन अंजाम तक इस लड़ाई को ना ये पहुंचाएगा ना, न वो पहुंचाएगा। यही इनके एक समझौता है। समझौता मैं आपको साफ बता देती हूँ, ये गए थे आपके लड़ने के लिए गोवा में, आम आदमी पार्टी उत्तराखंड में गई, हिमाचल में गई, क्या हासिल हुआ? हाँ, भाजपा की सत्ता में वापसी यहाँ पर इन्होंने जरूर कराने में कामयाबी हुई, क्योंकि भाजपा के खिलाफ जो नफरत, जो गुस्सा लोगों का है, जो कुशासन भ्रष्टाचार है, उसके खिलाफ जो वोट था वो कांग्रेस की तरफ एक तरफा आते हुए दिख रहा था। उसको बांटने के लिए आम आदमी पार्टी भाजपा की बी टीम के रूप में इस्तेमाल हो रही है। मैं पूछना चाहूंगी, और उड़ीसा के मुख्यमंत्री चार बार चुनाव जीते, कभी उड़ीसा से बाहर निकलते हुए देखा है? उड़ीसा नंबर वन बनाने में वो लगे हुए हैं। बंगाल की मुख्यमंत्री और भी मुख्यमंत्री हैं, नीतीश जी हैं, दिल्ली की शीला दीक्षित जी रही, लेकिन अरविंद केजरीवाल एक अधूरी दिल्ली को छोड़कर, जहरीली हवाओं में, दूषित पानी में, अपराध में, भ्रष्टाचार में छोड़कर हम देश नंबर वन बनाने चले, गुजरात लड़ रहे हैं, और आपके पास जवाब नहीं है कि दिल्ली के अंदर पैंतीस टुकड़ों में बेटी की लाश मिलती है, निर्भया में सड़कों पर थे, आज सवाल क्यों नहीं पूछते हैं? आज सवाल क्यों नहीं पूछ रहे हैं? सो अरविंद केजरीवाल अपने सिद्धांतों से, असूलों से समझौता कर चुके हैं, और ये आंदोलन से जुड़े लोग जो केजरीवाल जी के साथ जुड़े थे, आज भी जुड़े हुए हैं, उनके मुंह पे जोरदार तमाचा है। ये राजनीति करने आए थे।
अरविंद केजरीवाल को तो आपने काफी करीब से देखा है क्योंकि आप पार्टी में भी रही हैं, आम आदमी पार्टी में। आपको क्या लग रहा है जो 2012 वाले अरविंद केजरीवाल थे और जो 2022 वाले अरविंद केजरीवाल है, इस 10 साल के जो गैप रहा बीच में, कहाँ पर कैसे किस तरह से अरविंद केजरीवाल में इतना बड़ा बदलाव आप देख रही हैं?
देखिए, मैं पाँच साल 2015 से 20 तक आम आदमी पार्टी की विधायक रही और मैं आंदोलन से जुड़ी थी, पार्टी में नहीं जुड़ी थी। तेरह का चुनाव मैं नहीं लड़ी आम आदमी पार्टी से क्योंकि मैं आंदोलन में रहना पसंद कर रही थी। लेकिन जब मैं विधायक बनी, पाँच साल करीब से इनको देखा और देखा किस तरह से डॉक्टर कुमार विश्वास जी ने पार्टी से इनको उनको अलग किया गया, इन्होंने योगेंद्र यादव, प्रशांत भूषण, लाल बहादुर शास्त्री जी के पोते, आदर्श शास्त्री, गांधी जी के पोते, सब इनकी पार्टी से चुनाव लड़े और सबने एक एक मेधा पाटकर सबने किनारा कर लिया इनसे, क्योंकि राजनीति को बदलने वाला खुद बदल गया पूरी तरीके से। परिवारवाद के खिलाफ आए थे। चांदनी चौक के आम आदमी पार्टी के विधायक का बेटा नगर निगम लड़ रहा है चांदनी चौक से, मटिया महल से आम आदमी पार्टी का विधायक का बेटा लड़ रहा है वहां पर नगर निगम का चुनाव। तो कहाँ गया परिवारवाद आपका? विधायक बाप है और बेटा नगर निगम लड़ रहा है और क्रांतिकारी आंदोलन वाला झंडा उठा रहा है। ये समझौता नहीं तो क्या? भ्रष्टाचार के खिलाफ आए थे, नैतिकता के खिलाफ आए थे, आरोप लगाते थे मनमोहन सिंह जी, शीला जी पर इस्तीफा मांगते थे। आपके तो लोग तिहाड़ में बैठे हुए हैं, कोर्ट से बेल रद्द हो रही है, आपकी सच्चाइयां सामने आ रही है, लेकिन नैतिकता आपकी ना जाने कहाँ चली गई। सिद्धांत सो भ्रष्टाचार की बात, परिवारवाद की बात, राजनीति बदलने वाले करोड़ों रुपए के टैक्स पेयर का पैसा जो दिल्ली की जहरीली हवाओं को खत्म करने में लगना चाहिए, जमुना पे लगना चाहिए, वो आपका गुजरात में करोड़ों रुपए के विज्ञापन प्रचार प्रसार प्राइवेट प्लेन से उतरते हैं। गाड़ी बंगला ना लेने की बात करने वाले अपने घर के जब रेनोवेशन दिल्ली के मुख्यमंत्री कराते हैं तो नौ करोड़ रुपया खर्च कर देते हैं और स्विमिंग पूल बना है। मैं कहूँगी आम आदमी पार्टी को, आम आदमी जो दिल्ली का है उसे लेकर एक बार मुख्यमंत्री आवास का दौरा तो कराइए, देखेंगे क्या क्या वहां पर आपने बनाया। तो अरविंद केजरीवाल पूरी तरह से लोकतंत्र की बात करते थे, जो सिद्धांत था जब मैं भी गई, हर साल कन्वीनर का चुनाव होगा, एक आदमी एक पद होगा, सिद्धांत था ना। यही तो बात कुमार विश्वास, योगेंद्र यादव, प्रशांत भूषण सबने उठाई। अरविंद केजरीवाल जी लोकतंत्र है, कन्वीनर का चुनाव कराइए, दस साल हो गए कोई लोकतंत्र नहीं है, कोई चुनाव नहीं है। अरविंद केजरीवाल कन्वीनर दस साल से आम आदमी पार्टी के। मुख्यमंत्री का कहा कि एक आदमी एक पद है तो एक छोड़िए कि नहीं, ये भी मैं रखूंगा वो भी मैं रखूंगा, और उनसे ज्यादा असुरक्षित डरा हुआ आदमी मैंने राजनीति में कभी नहीं देखा। इतने डरे हुए हैं कि कोई भी उन्हें चुनौती दे वो उन्हें स्वीकार नहीं है, डर जाते हैं और साजिश करते हैं विद इन अ पार्टी कि किस तरीके से इन सबको मुझे करना है। और उनके सामने अब कोई चुनौती नहीं रहेगी, अब सिर्फ गुलाम है, उनको पता है कि केजरीवाल के नाम पर है, अपना किसी में नहीं। वरना आठ महिला विधायक आप मुझे बताइए, और आतिशी मर्लिन सॉरी हमारी जो महिला आयोग की अध्यक्ष हैं, उनका बस चले तो अमेरिका के राष्ट्रपति तक को नोटिस भेज देंगे अगर कुछ हुआ महिलाओं के लिए। लेकिन अरविंद केजरीवाल से आठ महिला विधायक और महिला आयोग के अध्यक्ष अभी तक सवाल नहीं कर पाई कि मनीष सिसोदिया जी आप क्यों झूठ बोल रहे थे कि फिजियोथेरेपिस्ट है वो, वो तो एक नाबालिग बच्चों का बलात्कार का आरोपी है जो मसाज दे रहा था। सवाल पूछा आठ महिला विधायकों ने, सवाल पूछा महिला आयोग ने, नहीं, खामोश कर चुके हैं सब, अपनी कुर्सी विधायकी बचा रहे हैं, कोई आंदोलन, कोई क्रांतिकारी कुछ नहीं इनमें बचा है, कोई सिद्धांत नहीं बचा है। और दस साल में एक सौ सैंतीस साल पुरानी कांग्रेस को चुनौती हर बार देते हैं, है ना, और दस साल में खुद बेनकाब होते हुए निपटते हुए दिखेंगे।
आप बेनकाब करने की बात कर रही हैं आम आदमी पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी भी इस चुनाव में जीत का दावा कर रही है। आम आदमी पार्टी तो ये कह रही है कि 200 से ज़्यादा सीटें उनकी आ रही हैं नगर निगम के चुनाव में। मुकाबला यही माना जा रहा है कि दोनों के बीच में है। आप कांग्रेस को कहाँ देख रही हैं इस पूरे चुनाव चुनाव में?
देखिए, ये उन दोनों का अपना मानना है ना कि लड़ाई हम में है, है ना। आप कुछ भी समझ लीजिए, दिल्ली क्या समझ रही है, हमारे सारी सीटों पर उम्मीदवार हैं, हम पूरी ताकत लगाए हुए हैं। मैंने फिर आपको कहा, बिल्कुल हमें मालूम है, संगठन एक मजबूत संगठन, बूथ पे वर्कर हमारी एक चुनौती है, उसे हम पार कर रहे हैं। हम सीमित संसाधनों में लड़ रहे हैं, हम इन सब विपरीत परिस्थितियों के बाद हम लड़ रहे हैं, लेकिन ये दिखाना चाहते हैं कि दो भ्रष्टाचारियों में लड़ाई है, सत्ता दोनों के पास है ना। दिल्ली को नर्क दोनों ने मिलकर ही किया है, किसके पास है, तीसरा कौन है दिल्ली में बताइए मुझे। भाजपा, आम आदमी और कांग्रेस है। कांग्रेस तो बाहर है, एक दशक से सत्ता में ही नहीं है। तो भाजपा और आम आदमी के अलावा तीसरा किसके सर पर ये जिम्मेदारी डालेंगे कि दिल्ली आज नरक है, हवाएं जहरीली, पानी दूषित, अपराध की राजनीति, भ्रष्टाचार की राजनीति, दोनों के अलावा तीसरा कौन है दोषी बता दीजिए। जिम्मेदारी दोनों नहीं ले रहे, दोनों आरोप पर प्रत्यारोप कर रहे हैं, तो इन दोनों की लड़ाई में दिल्ली पिस रही है और इस दिल्ली को इन दोनों की लड़ाई से निकाल कर वापस विकास और आबाद आबाद करना ये कांग्रेस ने ठाना है।
भारतीय जनता पार्टी से पूछते हैं कि कूड़े के जो पहाड़ हैं वो आप क्यों नहीं खत्म कर पाए? पंद्रह साल का शासन रहा, उनका कहना है कि हमें तो साठ साल पुराना कूड़े का पहाड़ इसी तरह से मिला है, हम कैसे खत्म करें, करने की कोशिश कर रहे हैं, समय लगेगा, बार बार इस तरह की बातें हैं। अरविंद केजरीवाल का पोस्टर देखिए नगर निगम में, नगर निगम चुनावों को लेकर कह रहे हैं कि एमसीडी में भी केजरीवाल है, व्यक्तिवाद की बात कही जाने लगी है अब अरविंद केजरीवाल को लेकर। स्टार प्रचारकों की भरमार है दोनों पार्टियों में, आप देख ही रही हैं। वहां पर तो जो उनका थीम सॉन्ग है भारतीय जनता पार्टी का, उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कामकाज को दिखाया गया है। अरविंद केजरीवाल का जो थीम सॉन्ग है उसमें सिर्फ अरविंद केजरीवाल छाए हुए हैं। कांग्रेस पार्टी से मैं ये सवाल करना चाहती हूँ कि दिल्ली कांग्रेस इस चुनाव में है, क्या राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी जो है वो इस चुनाव को लेकर, दिल्ली नगर निगम के चुनाव को लेकर क्या कुछ दिल्ली कांग्रेस को यहाँ पर मदद पहुंचाने की काम करेगी? क्या इस चुनाव में हमें राहुल गांधी नजर आएंगे कांग्रेस पार्टी के लिए प्रचार करते हुए किसी एक दिन?
देखिए, आपने फिर कहा चेहरे, स्टार प्रचारक, उनके पास प्रधानमंत्री जी का चेहरा, यहाँ केजरीवाल का। व्यक्तियों के इर्द गिर्द इनकी राजनीति खत्म हो रही है और ये सोचते हैं कि दो व्यक्ति ब्रांड बन गए हैं। अब इन चेहरों के पीछे अपने सारे भ्रष्ट चेहरे, अपना कुशासन, अपनी विफलता, अपनी नाकामियां छुपा जाइए और वोट दो चेहरों को आगे रखकर, है ना।
एक मौका केजरीवाल, प्रधानमंत्री जी का नगर निगम में चेहरा, आप समझ रहे हैं? कांग्रेस चेहरों की राजनीति से ऊपर उठकर दिल्ली के जो मुद्दे हैं उन्हें आगे सबसे आगे रख रही है कि आज दिल्ली को जो शीला दीक्षित जी आबाद दिल्ली छोड़कर गई थी उसे बर्बाद करने का काम पिछले आठ सालों में भाजपा और कांग्रेस ने मिलकर किया है। दोष इन दोनों के सर पे ही जाएगा। या आज भी आप कहेंगे कि आठ साल से कांग्रेस बाहर है, ये दोनों दोषी नहीं है, ये सारा जो हुआ है कांग्रेस ने किया है, है ना। जैसे आपने कहा वो पहाड़, नगर निगम में पंद्रह सालों से आप हैं, भाजपा है, आठ साल से केजरीवाल हैं और पहाड़ हमारे दिए हुए हैं, है ना। तो लोग समझ रहे हैं कि ये तर्क गले से उतरेगा नहीं। सत्ता आपको सौंपी, पूर्ण बहुमत के साथ सौंपी और आपने सिर्फ भ्रष्टाचार और राजनीति की है। नगर निगम में के चुनावों में अगर भाजपा ने इतने अच्छे काम किए थे तो मुझे बताइए देश के रक्षा मंत्री को आपने सारे काम छुड़ा के ट्रक पर बिठा दिया, आपने मुख्यमंत्रियों को बुलाकर ट्रक पर बिठा दिया, जुलूस निकाल रहे हैं। बेहतर होता असम के मुख्यमंत्री को देखा, असम छोड़ के दिल्ली के नगर निगम के चुनाव में ट्रक में बिठाए गए। उनको यही नहीं पता कि दिल्ली नगर निगम के चुनाव में बुलाए गए, उन्हें यही नहीं पता हिमंत बिस्वा को कि मुद्दा नगर निगम में क्या है। वो वहां पर ट्रक में खड़े होकर अपना जहर उगल रहे हैं। उनके मुताबिक नगर निगम में भी मुद्दा यूनिफॉर्म कॉमन सिविल कोड है, उनके लिए मुद्दा लव जिहाद है, उनके लिए मुद्दा धारा तीन सौ सत्तर है, उनके लिए मुद्दा जो है वो सी एन आर सी है। इनको तो यही नहीं पता चुनाव क्या है।
लेकिन अलका जी, आपको नहीं लगता कि ये तो बीजेपी की या आम आदमी पार्टी की स्ट्रैटेजी है? कांग्रेस की भी तो अपनी एक स्ट्रैटेजी होनी चाहिए।
बिल्कुल आपने सही कहा। इनकी स्ट्रैटेजी ये है कि आप दो चेहरों को ब्रांड बना दिया है और उनके पीछे सब अपना भ्रष्टाचार छुपा दीजिए। हमारी स्ट्रेटेजी ये है कि हम स्थानीय मुद्दों पर, नगर निगम के मुद्दों पर ही लड़ेंगे और इन दोनों को घेरेंगे और इन दोनों चेहरों के पीछे भ्रष्ट चेहरों को, निकम्मे चेहरों को जिसने दिल्ली को नर्क बनाया, छुपने नहीं देंगे। हमारी स्ट्रेटेजी है और हम इन्हें घेरने का काम करेंगे, हम इनकी जवाबदेही तय करेंगे। नशे की राजधानी बनाने का काम मनीष सिसोदिया, अरविंद केजरीवाल ने किया, मुद्दा है। इलाकों में जब महिलाएं शराब की दुकान खुलने का विरोध कर रही थी तो आपने भी देखा देवली में महिला मार्शल से महिलाओं को पिटवाया गया। शराब पीने की उम्र 25 से इक्कीस कर दी, ग्राहक देने थे। तो ये मुद्दे क्यों नहीं रहेंगे इस चुनाव में और जवाब देना इनके लिए मुश्किल है। अरविंद केजरीवाल जी हिम्मत नहीं कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं कि हम लोग जो है इस पे जवाब दें। वो रथ पे चढ़ रहे हैं, विरोध हो रहा है, दिख रहा है आपका। आंगनवाड़ी महिलाएं है ना, शराब के जो विरोध कर रही थी वो महिलाएं घरों से निकलकर इनका विरोध कर रही हैं।
आखिरी सवाल बस आपसे, एक आखिरी सवाल, नगर निगम चुनावों को लेकर हम बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, बड़ी बड़ी बातें चल भी रही हैं।
हाँ, हाँ,
आप ये बताइए कि बाई इलेक्शन लास्ट आप जीते, एक पार्ट, एक सीट आप लोगों ने जीत ली, लेकिन जो राजेंद्र नगर का बाई इलेक्शन था वहाँ पर कांग्रेस पार्टी दो परसेंट पर रह गई।
कैसे रिवाइव करेंगे?
देखिए, वो सीट काफ़ी समय से हमारे पास नहीं है और मैं आपको फिर कह रही हूँ, बिल्कुल पार्टी के सामने एक मजबूत संगठन खड़ा करना एक चुनौती है जिसे हम स्वीकार रहे हैं और मुझे पूरा विश्वास है इन चुनावों में जो ज़मीन का कार्यकर्ता है 250 सीटों पर लड़ रहा है मजबूती से, एक कार्यकर्ता का चुनाव है, वो लड़ रहा है और उसकी हिम्मत वापस बन रही है। यही आने वाले समय में कांग्रेस को एक मजबूत संगठन देगा और कांग्रेस वापसी करेगी। हमें पंद्रह साल सत्ता में रहे और अभी तो पंद्रह साल बाहर हुए हुए ही नहीं हमें। मुझे मालूम है कि हमें एक बार फिर उठ खड़े होना है और स्वाभाविक है जिस तरह का शासन, कुशासन, भ्रष्ट दोनों पार्टियों ने दिया है, स्वाभाविक है दिल्ली की जनता हमारा शासन और इनके शासन की तुलना करेगी और उसमें दिल्ली को बेहतर, कांग्रेस वाली दिल्ली, शीला दीक्षित वाली दिल्ली को वापस दिल्ली को लौटाने की जिम्मेदारी हमारे जैसे कार्यकर्ताओं की और बिल्कुल कर दिखाएंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं अलका जी आपको और उम्मीद करते हैं कि जो बात आप कह रही हैं कि जो ये प्रदूषित दिल्ली है, जो जहरीली हवा हम दिल्ली में देख रहे हैं, उससे निपटारा पाया जाए और इन असल मुद्दों पर ही चुनाव हो और होना भी चाहिए। और कांग्रेस पार्टी का दावा है कि दिल जीता है, दिल्ली जीतेंगे। देखना है सात दिसंबर को जब नतीजे सामने आएंगे तब क्या परिणाम किसके फेवर में जाएगा। फिलहाल कैमरामैन रंजीत के साथ अनुराधा तंवर, दिल्ली तक।